हम बना रहे हैं आज Koyla Chicken, जिसके लिए हमने एक कढ़ाई को गैस पर चढ़ा दिया है। गैस की फ्लेम को हमने फुल फ्लेम रखी है और ऑन कर दिया है। और यहाँ पर हमने लिया फाइव टेबल स्पून ऑयल। ये हमने सीसम ऑयल लिया है। अगर आपके पास ये ना हो तो आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और इसमें हम डाल रहे हैं हाफ़ टी स्पून ज़ीरा। ये साबित ज़ीरा है जिसको हम अच्छे से तेल में कड़कड़ा लेंगे। हमारा तेल बिल्कुल गर्म था। तो यहाँ पर हमने लिए हैं टू स्मॉल साइज़ की प्याज, जिसको हमने मिक्सर में बारीक क्रश कर लिए हैं ताकि जल्दी से गल जाए और हमें ज़्यादा टाइम उसके गलने का इंतज़ार ना करना पड़े। तो देखिए ये भी अच्छे से गुलाबी हो चुकी। अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून नमक। तो नमक हम सिर्फ वन टीस्पून डाल रहे हैं। वन टीस्पून हमने chicken को गलाने में डाला था, जो अभी हम आगे बताएंगे। अब ये हमने जो दो छोटे स्मॉल साइज़ के टोमेटो लिए हैं, जिसको हमने मिक्सर में बारीक पेस्ट बना लिए थे, ये भी हम इसमें मिला देंगे। तो ये ये यहाँ पर हमने डाली है दो कश्मीरी लाल मिर्च को हमने बारह लहसुन की फ्लेक्स के साथ और पानी डालकर पेस्ट बनाए थे। तो ये टू टेबल स्पून हमने इसमें डाला है। इसका फ्लेवर जो है इस ग्रेवी में बहुत ही अच्छा आता है। और वन टीस्पून हमने डाला है शुगर। जो आपको लगता होगा ना कि बाहर की ग्रेवी अलग लगती है खाने में, तो ये आप इस तरीके से बनाइए, बहुत ही अच्छी बनेगी। अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं टू टेबल स्पून अदरक का पेस्ट। टू टेबल स्पून अदरक का पेस्ट वन chicken में जाता ही है, तो आप इतना टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट आप डालिए। अगर लहसुन आपका अलग पिसा हुआ है, अदरक अलग, तो वन वन डालिए। हमारा एक साथ पिसा हुआ है, इसके लिए हमने टू टेबल स्पून डाला है। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद हम डाल रहे हैं हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और उसके बाद हम डालेंगे वन टीस्पून मैगी का मैजिक मसाला। ये होममेड है, आप रेडीमेड भी डाल सकते हैं। और हमने हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर डाले हैं और हमने धनिया पाउडर डाले हैं वन टीस्पून। तो अगर आपके पास मैगी का मैजिक मसाला होममेड भी ना हो और बाहर का जो पैकेट वाला आता है वो भी ना हो, तो आप अपना घर का गरम मसाला भी डाल सकते हैं। अब देखिए हमने डाला है वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तो ये हमने कम डाली है, नहीं तो हम दो डालते। क्यों कम डालिए? क्योंकि हमने जो है दो कश्मीरी लाल मिर्च को पीस लिए थे इसके लिए। और यहाँ पर हमने दो से तीन पिंच जो है लाल कलर डाला है ताकि इसका अच्छा सा कलर एक आ जाए, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल और dhaba style टाइप की ग्रेवी बन जाए। नहीं तो ये बिल्कुल जो है इसमें ऐसा लगेगा कि देखने में नहीं अच्छा लगेगा। इसके लिए हमने यूज़ किया है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। अब अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें वन टीस्पून सिरका डाल रहे हैं। ये जामुन का सिरका है जो हम यूज़ कर रहे हैं। अगर आप सिरका यूज़ करना नहीं चाहते तो आप उसके बदले हाफ़ लेमन को स्क्वीज़ करके या उससे भी कम लेमन, अगर आप खट्टा ज़्यादा नहीं खाते तो उससे भी कम आप डाल सकते हैं। और अगर आपको ज़्यादा खट्टा चाहिए ही नहीं तो आप लेमन को या सिरके को स्किप स्किप भी कर सकते हैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको बनाइए।
अब अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे जो chicken को हमने पानी और नमक वन टीस्पून डाल के गला लिए थे। बोनलेस chicken है पाव किलो तो इसको हमने बहुत छोटे छोटे पीसेस किए थे और इसको हमने गला लिए थे। तो अब हम ये पूरा इसमें डालेंगे। तो ये गल चुका है, लेकिन इसको हमको ग्रेवी के साथ पकाना है। तो हम इसे अब ढकना, ढक के 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर बिल्कुल ग्रेवी के साथ पकने देंगे ताकि हमारी ग्रेवी गाढ़ी हो जाए। तो ये देखिए हमने ढक दिया इसे और 10 मिनट के बाद हम मिलते हैं आपसे। 10 मिनट बाद हमने ढकना खोला, इसमें हमने वन टेबल स्पून से थोड़ी सी ज़्यादा क्रीम डाली है। अमूल की भी डाल सकते हैं आप, ये हमारी होममेड है। बहुत कम आपको क्रीम डालना है, ज़्यादा मत यूज़ कीजिए, नहीं तो ग्रेवी जो है चेंज हो जाएगी टेस्ट में। तो ये डालने के बाद जो है हम उसको कोयले का स्मोक दे रहे हैं। अब Koyla Chicken है तो कोयले का स्मोक देना तो बनता ही है। तो अब हम तीन चार कोयले के टुकड़ों को डालकर उस पर ते, तेल डाल के इस तरीके से ढक देंगे। अब देखिए हो गए पाँच से दस मिनट। अब हम इसको कोयले के स्मोक को हटा देंगे। अब पूरी तरीके से इसमें उसका फ्लेवर आ गया होगा, हम इसे सर्व करेंगे। देखिए कितनी अच्छी गाढ़ी सी हमारी ग्रेवी बन गई है सारा जो है। इससे ज़्यादा सूखी हुई चाहिए तो आप इसका पानी और ड्रेन कीजिए। निकाल लिए एक सर्विंग बाउल में। ऊपर से हम डाल रहे हैं चीज़ को ग्रेट करके। चीज़ का फ्लेवर इस ग्रेवी में बहुत ही अच्छा आता है, देखने में भी अच्छा लगता है प्रेजेंटेशन के लिए अगर आप गेस्ट के लिए कर रहे हैं तो। और आपके पास ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब चीज़ डालने के बाद हम इसमें अमूल मस्का डालेंगे टू टीस्पून। मस्का डालने के बाद हम ऊपर कोयला गरम करके उस पर रख देंगे।